जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो में, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग ब्रेक वैन के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे कि आप लोग का देखा जा रहा है कि गुड्स रैक में, फ्राइट स्टॉक में ये ब्रेक वैन यूज होता है, जो कि बेसिकली टीम्स टाइप का तीन प्रकार का आप लोग का ब्रेक वैन यूज हो रहा है। इसमें से आप लोग देख लीजिए कि BVZI, BVZC और एक आप लोग का BVCM, ये तीन प्रकार का ब्रेक वैन इंडियन रेलवे में अभी यूज हो रहा है। तो एक एक करके देखेंगे आप लोग का जो ब्रेक वैन है। तो पहला फेज में हम लोग BVZI BRAKE VAN इसके बारे में देखेंगे, इसका जो डाटा है, पैरामीटर्स है, स्पेसिफिकेशन है, इसके बारे में जानने का कोशिश करेंगे, जो कि आप लोग का एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग का बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बार बार आप लोग का क्वेश्चन आ रहा है डिपार्टमेंटल एग्जाम में। तो चलिए BVZI BRAKE VAN से शुरू करेंगे। जैसे कि आप लोग का कोई एक स्टैंडर्ड गुड्स रेक में देखा गया है कि एक के संख्या में आप लोग का ब्रेक वैन यूज होता है, चाहे वो BVZI हो या आप लोग का BVZC हो या आप लोग का BVCM हो, जो कि end of the rake, rear of the rake में आप लोग का यूज होता है, जिसमें कि आप लोग का गार्ड साहब इसमें रहते हैं। तो चलिए BVZI के बारे में जानने का कोशिश करते हैं। तो BVZI basically आप लोग का ये एट व्हीलर ब्रेक वैन है, जो कि इसमें आप लोग जानते हैं कि ICF trolley use किया गया है। ये आप लोग देख सकते हैं BVZI BRAKE VAN का ये तस्वीर देख सकते हैं, इमेज देख सकते हैं। जो भी फ्रेंड्स गुड स्टॉक में काम करते हैं, यार्ड में काम करते हैं, इसके बारे में उन लोग का ज़रूर नॉलेज होगा। ये आप लोग का BVZI BRAKE VAN है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आप लोग का क्या-क्या बेसिक डाटा है जो कि आप लोग का रेगुलर एग्जाम में आ रहा है। तो चलिए चलते हैं, पहले देखते हैं हम लोग ब्रेक वैन का टाइप जो है आप लोग का BVZI है। तो ये आप लोग का ब्रेक वैन का जो टाइप है, इसमें आप लोग का जो ट्रॉली यूज हो रहा है, ये देखिए आप लोग का ICF trolley use हो रहा है और ये आप लोग का एट व्हीलर ब्रेक वैन है।
जिसमें कि व्हील बेस जैसे कि आईसीएफ कोच का दो हज़ार आठ सौ छियानवे एम एम होता है, इसमें भी आप लोग का two eight nine six M M है। उसके बाद चलते हैं लेंथ ओवर कपलर। ये देखिए C B C to C B C, इसमें जो कपलर यूज होता है आप लोग का सीबीसी कपलर यूज होता है। तो ये जो सीबीसी कपलर यूज होता है इसका आप लोग का लेंथ ओवर कपलर देखेंगे या लेंथ ओवर सीबीसी देखेंगे, जो कि आप लोग का चौदह हज़ार, ये देखिए चार सौ उनहत्तर M M, fourteen thousand four sixty nine M M होता है। इसके बाद चलते हैं लेंथ ओवर हेड स्टॉक, आप लोग का एंड बॉडी से एंड बॉडी जो कि तेरह हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम है। ये सब इम्पोर्टेंट डाटा, ये डाटा को आप लोग को जैसे भी याद रखना पड़ेगा। ओवरऑल विड्थ पूछा है, देखिए आप लोग का जो चौड़ाई, ओवरऑल जो चौड़ाई है, विड्थ है, ये आप लोग का तीन हज़ार दो सौ एम एम है। वागन कोड में चलेंगे, जैसे कि आप लोग का जो न्यू वागन नंबरिंग स्कीम है इसके अंतर्गत जो पहला दो संख्या आता है, पहला दो डिजिट जो आता है, ये टाइप ऑफ वागन को दर्शाता है। तो इसी हिसाब से आप लोग का पहला दो संख्या जो कोड होता है आप लोग का BVZI BRAKE VAN के लिए, वो 86 से शुरू होता है। इसको ज़रूर याद रखिए, ये क्वेश्चन आ रहा है। नेक्स्ट चलते हैं टी आर वेट देखते हैं। टी आर वेट देखिए 23.6 टन। तो इसमें आप लोग का जेहेतु लोडिंग होता नहीं, ये टी आर वेट जितना है ये ग्रॉस लोड भी उतना होता है, ये भी याद रखिए, इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना है। एक्सेल लोड आप लोग का देखिए 5.9 टन इसका एक्सेल लोड है। आप लोग गलती से भी आईसीएफ आप लोग का ट्रॉली है, आईसीएफ बॉगी है बोल के आप लोग 13 टन इसमें मत लिखिए, गलती हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं ब्रेक सिलेंडर देखते हैं। जैसे कि इसमें आप लोग का आईसीएफ ट्रॉली है चार के संख्या में, ये देखिए चार के संख्या में ब्रेक सिलेंडर लगता है, जिसका कि आप लोग का साइज है आठ इंच या एम एम में चलेंगे तो 203 एम एम हो जाएगा। उसी अनुसार आईसीएफ कोच में जैसे पिस्टन स्ट्रोक इसका 32 एम एम होता है, इसमें भी आप लोग का सेम रहेगा, 32 एम एम रहेगा। ऐसे भी इसमें देखिए कि आप लोग का एक्सटर्नल ऐसे भी यूज होता नहीं, ये आप लोग का ब्रेक सिलेंडर के साथ इनबिल्ट सिंगल एक्टिंग मैकेनिज्म रहता है, ये याद रखिए। बियरिंग टाइप इसमें आप लोग का एस आर बी यूज होता है, स्फेरिकल रोलर बियरिंग, ये जरूर याद रखिए।
सस्पेंशन सिस्टम इसमें प्राइमरी सस्पेंशन रहेगा और सेकेंडरी सस्पेंशन रहेगा, जो कि आप लोग का कॉयल स्प्रिंग मॉडल होगा। ये याद रखिए, सस्पेंशन सिस्टम इसमें आप लोग का लेमिनेटेड स्प्रिंग रहेगा नहीं, इसमें आप लोग का जैसे कि बीबीजेडसी में रहता है वैसे रहेगा नहीं। इसमें आप लोग का जेहेतु आईसीएफ मॉडल है इसका बोगी ट्रॉली, तो इसमें प्राइमरी सस्पेंशन या सेकेंडरी सस्पेंशन दोनों में ही आप लोग का कॉयल स्प्रिंग मॉडल है, ये ज़रूर याद रखिए। नेक्स्ट चलते हैं आप लोग का नया कंडीशन में व्हील का डायमीटर। ये देखिए नया कंडीशन में 915 एम एम होता है इसका व्हील डायमीटर। उसी हिसाब से कंडमनिंग जैसे कि पहले आप लोग का 813 एम एम था, जो कि अभी 825 एम एम हो गया, ये भी याद रखिए। उसी अनुसार ये भी चेंज हुआ है। सीबीसी हाइट देखेंगे आप लोग का, इसमें जेहेतु लोडिंग का कोई कंडीशन नहीं है, उसी हिसाब से आप लोग का इसका सीबीसी हाइट जो मैक्सिमम रहेगा आप लोग का ये देख ले ग्यारह सौ पाँच रहेगा, और आप लोग का ग्यारह सौ पाँच plus minus plus zero minus five M M होता है, जो कि आप लोग का जो मिनिमम आप लोग का कितना होगा ग्यारह सौ एम एम तो होगा, लेकिन स्टैंडर्ड इसको मेंटेन किया जाता है ग्यारह से पाँच एम एम, इलेवन जीरो फाइव इसको मेंटेन करके रखा जाता है। नेक्स्ट चलते हैं हैंड ब्रेक देखिए अप्लाई करेंगे तो आप लोग का जो इसमें चार एक्सेल है, एक कोई भी एक ट्रॉली का एक एक्सेल में मतलब दो चक्के में इसका क्या होगा, हैंड ब्रेक यूज होगा, ये भी याद रखिए। नंबर ऑफ ब्रेक ब्लॉक ये देखिए आईसीएफ कोच के तौर पर जैसे होता है कि आठ चक्का आठ चक्का में डबल डबल करके आप लोग का सोलह ब्रेक ब्लॉक यूज होता है, ये याद रखिए। इसमें आप लोग का जो यूज होता है आप लोग का ब्रेक बीम जो यूज होता है ये हैंगर टाइप का यूज होता है, ये भी याद रखिए। टाइप ऑफ ब्रेक सिस्टम में देखिए इसमें twin pipe air brake system, speed आप लोग का जो मैक्सिमम स्पीड है हंड्रेड के एम पी एच है, ये भी याद रखिए। Height of bottom of bogie from rail level, ये देखिए आप लोग का जो सबसे नीचे वाला हिस्सा है आप लोग का बॉगी का, तो वो आप लोग का रेल लेवल से कितना उसका हाइट है एक सौ अस्सी एम एम है, ये भी याद रखिए। एयर कैपेसिटी जैसे कि आप लोग का आईसीएफ कोच में 200 लीटर एक के संख्या में, यही इसी में भी आप लोग का सेम है। कपलर जो यूज होगा सेंटर बफर कपलर, याद रखिए सीबीसी कपलर।
Distance between bogie centre, bogie centre के बीच में डिस्टेंस नौ हज़ार छब्बीस M M, nine zero two six M M. ये सब आप लोग का BVZI BRAKE VAN का बेसिक डाटा है, जो कि आप लोग का एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट डाटा सब रखा गया है, जो कि घुमा फिरा के यही सब कुछ नहीं आता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए BVZI के बारे में ये सब आप लोग का बेसिक डाटा रहा, जिसको कि याद रखने का कोशिश कीजिए। तो ऐसे ही सेकंड फेज में हम लोग फिर BVZC देखेंगे और आप लोग का लास्ट फेज में देखेंगे BVCM देखेंगे। तो आप लोग भी बढ़िया से प्रिपरेशन करिए, वीडियो बढ़िया से देखिए, जानने का कोशिश कीजिए। कहीं पर भी गलती हो रहा तो ज़रूर कमेंट्स कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए। जय हिंद दोस्तों।